एक्ट्रेस रश्मिका मंदाना बीते दिनों अपने deepfake वीडियो की वजह से खासी सुर्खियों में रही। वहीं रश्मिका के बाद अब bollywood actress kajol भी इस टेक्निक का शिकार हो चुकी हैं। जी हां, kajol का एक अश्लील वीडियो सामने आया है जो अब चर्चा का विषय बन चुका है। वीडियो में deepfake टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर एक्ट्रेस को अश्लील तरीके से पेश किया गया है। deepfake से एडिट किए गए इस वीडियो में एक्ट्रेस को कपड़े बदलते हुए देखा जा सकेगा। kajol का ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है। उनके फैंस इस वीडियो पर अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। वहीं इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा गया है कि कैमरे में कपड़े बदलते कैद हुई kajol devgan। वीडियो में आप देख सकेंगे कि kajol कैमरे के सामने कपड़े चेंज करती हुई नजर आ रही हैं। हालांकि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये kajol नहीं है, बल्कि एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। उन्होंने अपने इस वीडियो को टिकटॉक पर शेयर किया था, जो काफी वायरल हुआ था। बता दें कि इस वीडियो को उन्होंने जून के महीने में शेयर किया था। वहीं अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो कई बार चेहरा बदलते हुए भी दिखाई देगा। बता दें कि रश्मिका मंदाना वाले मामले में दिल्ली पुलिस ने 10 नवंबर को इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई थी। इसके बाद उन्होंने 15 नवंबर को आरोपी को ढूंढ निकाला। जी हां, दिल्ली पुलिस के आईएफएसओ यूनिट ने बिहार के रहने वाले 19 साल के युवक को हिरासत में लिया है और उससे पूछताछ की जा रही है। इस बारे में आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji।